बात कर रहे थे हम अनएक्सपेक्टेड इवेंट का कि हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे अनएक्सपेक्टेड इवेंट हो जाते हैं जिसकी हमने कभी कल्पना नहीं की थी। तो अनएक्सपेक्टेड इवेंट में ये पार्ट थ्री है। अगर पार्ट टू और वन नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में Jaimini Astrology की दृष्टियों को देखिए। इससे पहले आपने दो वीडियो पार्ट वन पार्ट टू में देखा था और हमने डिवाइड किया था चर राशि होती हैं जैमिनी में, साथ ही साथ हमने बताया था स्थिर राशि होती हैं जैमिनी में, और हमने बात की थी कि द्विस्वभाव भी राशियां होती हैं जैमिनी में। तो अब तक हमने देखा था कि हर चर राशि जो होती है स्थिर राशि को देखती है। कौन कौन सी? एक, चार, सात और दस। फिर देखा था हर स्थिर राशि दो, पाँच, आठ, ग्यारह। प्रैक्टिस करेंगे तो आपको याद हो जाएगा। हर स्थिर राशि चर राशि को देखती है लेकिन अपने से साथ वाली को नहीं देखती है। बचा कौन आज? आज बचा द्विस्वभाव राशि। तो द्विस्वभाव राशि कैसे देखती है? अब ये किसको दिखेगी? चर ने तो स्थिर को देख लिया, स्थिर ने चर को देख लिया, तो द्विस्वभाव किसको देखेगी? चलिए, तो सबसे पहले हम एक यहाँ पे काल पुरुष की कुंडली ले लेते हैं, वहां से हम आपको एनालिसिस करके बताएंगे। साथ ही साथ दोस्तों मेरी आपसे निवेदन है कि अगर आप हमसे पर्सनल कंसल्टेंसी लेते हैं, और अक्सर आप लेते हैं, तो देखिए जो भी रिपोर्ट, जो भी आप एडवाइस मांगते हैं आपको उसी वक्त आपके ईमेल पे आपको दे दी जाती है। लेकिन कई सारे ऐसे भी देखे गए हैं कि आप 10 दिन के बाद, 15 दिन के बाद, 20 दिन के बाद उसके ऊपर फॉलोअप पूछते हैं, तो ये पॉसिबल नहीं होता, आपको रिप्लाई वहां पे नहीं दिया जा सकता। अगर आप जवाब मिलने के 4 से 5 घंटे में अपना काउंटर बैक करके क्वेश्चन पूछ लेते हैं तो आपको जवाब दे दिया जाता है, लेकिन लॉन्ग टाइम तक ना हमें याद रहता है और ना ही हम आपके चार्ट को उतने बेहतरीन तरीके से देख सकते हैं। या तो उस केस में आप इंस्टाग्राम में फिर से अप्लाई कीजिए या फिर हमारे सवाल सेक्शन को यूज कर सकते हैं, जस्ट सिंपल। चलिए आगे बात करते हैं। आगे बात मैंने बताया भाई आपको द्विस्वभाव राशियां देखनी है, तो द्विस्वभाव राशियां नंबर कौन सी होती हैं? बुध की नंबर और बृहस्पति, ये दो ऐसे प्लैनेट हैं जिनकी दो राशियां जो होती है काउंट किए जाते हैं द्विस्वभाव राशियों में। ये दोनों ग्रह इनमें कौन कौन से आते हैं नंबर? तीन, छह, नौ, बारह। तो आपको नंबर नहीं याद होते तो आप याद कर लीजिए, हमें द्विस्वभाव राशियां देखनी है, बुध और बृहस्पति को देखना है। बुध और बृहस्पति की जो दो राशियां हैं उन नंबर को आपने देखना है। चलिए अब मैंने आपको यहां बताया कि जो द्विस्वभाव राशियां हैं ये ना तो स्थिर राशि को देखती है और ये ना तो चर राशि को देखती है। क्लियर? अब आप पूछेंगे भाई अगर ये दोनों को नहीं देखती तो किसको देखती है, क्या करें हम? तो देखिए कोई बड़ी बात नहीं है, कोई कंफ्यूजन की बात नहीं है। हर द्विस्वभाव राशि जो है अपनी से अपनी द्विस्वभाव राशियों को देखती है, अपनी द्विस्वभाव। तो देखिए इस कुंडली में द्विस्वभाव राशियां कौन कौन सी हैं। अगर मैं कहूं एक नंबर आपका जो द्विस्वभाव राशि का है वो आ गया तीन, मैंने यही कहा था, माफ कीजिएगा यहाँ पे कुछ गलती हो गई है। तो हमने आपको बताया था कि आपकी जो द्विस्वभाव राशि है यहाँ पे एक आ गया तीन, छह, आपकी नौ, बारह, कुंडली की ये द्विस्वभाव राशि है। अब भाई दृष्टि देनी है, दृष्टि कैसे? मान लीजिए हम बात करते हैं तीन नंबर, तीन नंबर द्विस्वभाव राशि है, तो ये देखिए किसी को भी नहीं देखी, जो ब्लैंक है वो ब्लैंक है, वो किसी को भी नहीं देखे गई। तो ये तीन नंबर राशि दृष्टि किसको देगा? ये तीन नंबर की राशि देगा, छह नंबर को दृष्टि देगा, आपके नौ नंबर को दृष्टि देगा, बारह नंबर को दृष्टि देगा, और खुद जहां है वहां तो ये इफेक्टिव रहेगा ही रहेगा। आगे बात समझ में? चलिए, अगर ये ना, अगर हम देखें छह नंबर, तो छह नंबर किसको दृष्टि देगा? छह नंबर नौ नंबर को दृष्टि देगा, छह नंबर आपके बारहवें नंबर को देगा, छह नंबर आपके ये तीन नंबर तीसरे भाव को देगा। आ गया समझ में? आइए अब एक एग्जांपल हम यहां ले लेते हैं, कुछ प्लेनेट को यहां प्लेस कर देते हैं। मान लीजिए आपकी कुंडली में मंगलदेव बैठे हुए हैं, यहां पे मंगलदेव यहां पे बैठे हुए हैं, और आपको पता है मंगलदेव की जो दृष्टियां होती है चौथी होती है, सातवीं होती है और दसवीं होती है। ठीक है जी। बाय डिफॉल्ट अगर हम पराशरी सिद्धांत लगाएं, और ये बता दूं मैं, जो Jaimini Astrology को अप्लाई करते हैं, चर दशा अप्लाई करते हैं, वो पराशरी को भी अप्लाई कर सकते हैं, इसमें बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। तो इस मंगल ने चौथी दृष्टि किसको देखनी है? एक, दो, तीन, चार, आपके भाग्य भाव को। ठीक है जी, भाग्य भाव को दृष्टि दे दी। उसके बाद किसको दृष्टि देंगे? सातवीं दृष्टि दी आपके बारहवें भाव को, खर्चे वाले भाव को। उसके बाद दसवीं दृष्टि किसके दी? सात, आठ, नौ, दस, आपके पराक्रम वाले भाव को। तो इस मंगल की दशा अंतरदशा चलेगी तो क्या क्या होगा? ये तीनों भाव एक्टिवेट होंगे। परंतु कहीं ना कहीं से अगर हम चर राशि की बात कर लें, यहां पे जो बैठे हुए हैं ये चर नंबर छह नंबर, इस छह नंबर ने कुछ एक्टिवेट भी करना है। क्या एक्टिवेट करना है? देखिए, एक तो तीन नंबर तो ऑलरेडी एक्टिवेट हो चुका है। इस जो वर्गो है, जो ये कन्या है, कन्या राशि ने दृष्टि ऑलरेडी दे दी है, आपके भाग्य भाव को दे दी है, बारहवें भाव को दे दी है, तो इवेंट इनसे रिलेटेड जरूर होगा, लेकिन एक इवेंट आपका अष्टम भाव से भी हो जाएगा। तो ये अष्टम भाव आपका स्टंट डलवा सकता है, सर्जरी करवा सकता है, खून लॉस करवा सकता है, आपको ओकल्टिज्म के क्षेत्र में आपको सम्मिलित कर सकता है। आप ज्योतिष शास्त्र में, आप पालमिस्ट्री में, आप रिसर्च में, आप पीएचडी में, आप मास्टर में, आप सीबीआई, सीआईडी जैसे, रॉ जैसे इंस्टीट्यूशन में भी काम करते हुए पाए जाएंगे। तो ये आपका अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट होता है जो आपने कभी नहीं देखा होगा। तो आप जब कैलकुलेशन करते हैं तो आप चरदशा देख लीजिए। चर दशा के साथ अगर आप विंशोत्तरी दशा देखते हैं, चर दशा में क्या होती है? चर दशा जो होती है राशियों की चलती है, जो दृष्टियों की हम बात करें। विंशोत्तरी दशा किसकी होती है? प्लैनेट्स की होती है। अगर आप इन दोनों कॉम्बो को आपस में जोड़ देते हैं और रिजल्ट निकालते हैं तो आपका आउटपुट जो होता है 99% तक सही निकलता है।
अब ये जो कैलकुलेशन होती है ये सभी नहीं देखते हैं और देखिए एनालिसिस करने में टाइम लगता है, इसलिए जब आप किसी से क्वेश्चन पूछते हैं, ना केवल हमसे ही, किसी से भी पूछें तो एक क्वेश्चन पूछें ताकि वो अपनी सारी विद्या उसमें लगा सके और आपके आंसर को बहुत ही अच्छे ढंग से निकाल सके। जब हम जल्दबाजी करते हैं, जल्दबाजी में आंसर जानना चाहते हैं, तो हमारा जो आउटपुट होता है कई बार गलती में हो जाता है और फिर हम कहते हैं कि भाई फलाने आदमी से हमने पूछा, उन्होंने कहा था ये, परंतु ऐसा हुआ नहीं। तो गलती किसकी है? गलती आपकी है। आप प्रेशर मत कीजिए। अगर आप डॉक्टर को प्रेशर करेंगे तो वो आपकी सर्जरी, आपका ऑपरेशन सही तरीके से ओटी में नहीं कर सकता है। यही रीजन है आपको वो पहले एडमिट करते हैं, सारे टेस्ट करते हैं, उसके बाद वो आपकी एनालिसिस करते हैं, सर्जरी करते हैं। सेम कॉन्सेप्ट आपका एस्ट्रोलॉजी में भी अप्लाई होता है। तो इस चीज को गांठ मार के अपने पास रख लीजिए। तो आज मैं यहां पे समापन चाहूंगा। किसी प्रकार की सहायता, कंसल्टेंसी चाहिए, आपके पास सारे माध्यम उपलब्ध हैं। ज्योतिष घर एंड्रॉयड ऐप है, हमारी वेबसाइट है, इवन आप इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक पे भी हमसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे तो 15 से 20 दिन में आपको एक रिप्लाई वैसे ही फ्री में दिया जाता है। और हो सके तो आप मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, हमने मेंबरशिप बटन ऑन कर दिया है, वहां से भी आपको फायदा, प्रायोरिटी मिलेगी मिलेगी। धन्यवाद, जय माता दी, फिर मिलते हैं।